आज हम एक छोटी सी कहानी के माध्यम से जानेंगे कि जीवन में हम जो छोटे छोटे पुण्य दान करते हैं वो कैसे मौके पर हमारा भाग्य बदलकर हमारी गति को सुधार देते हैं। एक लकड़हारा लकड़ियाँ बेचकर प्रतिदिन चार आने की कमाई करता। एक आना जन परोपकार के लिए तथा तीन आने घर में दे देता। एक दिन उसकी पत्नी ने कहा, केवल चार आने कमाते हो, उसमें से भी एक आना दान कर देते हो। एक चौथाई दान तो बड़े से बड़े सेठ, साहूकार व राजा भी नहीं करता। तुम इतना दान क्यों करते हो? तो सेठ ने कहा, सबकी अपनी अपनी इच्छा अपनी अपनी करनी है। मुझे दान देना अच्छा लगता है, इसलिए मैं दान देना बंद नहीं करूँगा। संयोग से लकड़हारे की कुटिया के बाहर राजा खड़ा था। उसने ये सारी बातें सुन ली। बाद में राजा महल में गया और मंत्री को आदेश दिया कि लकड़हारे को दरबार में उपस्थित किया जाए। आदेश के अनुसार लकड़हारे को हाजिर किया गया। दरबार लगा। राजा ने रात की बात पूछी। उसने सविनय निवेदन किया कि महाराज, यद्यपि आप राजा हैं, लेकिन मैं अपनी कुटिया में जो चाहे वो बात कर सकता हूँ, आपको पूछने का कोई अधिकार नहीं है। ये सुनकर राजा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और उसने आदेश दिया कि लकड़हारे को गिरफ्तार करके जेल में बंद कर दिया जाए। जेल में लकड़हारे के लिए रोज रात को स्वर्ग से विमान आता। लकड़हारा उसमें बैठ बैठकर स्वर्ग में जाता। सूर्योदय से पूर्व वो वापस आ जाता। उसी कोठरी में एक सेठ भी बंदी था। उसने लकड़हारे से पूछा, तुम रात में कहाँ जाते हो? तब लकड़हारे ने सारी बात सच सच बता दी। सेठ का मन भी स्वर्ग की यात्रा के लिए लालायित हो उठा। उसने कहा कि मुझे भी एक बार रात के समय में स्वर्ग ले चलो। लकड़हारे ने कहा कि विमान में तो मैं तुमको नहीं बिठा सकता, पर तुम ऐसा करना कि विमान के जो पाया है उसको पकड़ लेना। सेठ ने लकड़हारे की बात मान ली। विमान आते ही सेठ सतर्क हो गया। विमान उड़ने से पूर्व ही उसने विमान के पाये पकड़ लिए। विमान के साथ सेठ भी स्वर्ग में पहुँच गया। सुंदर महल देखकर सेठ ने स्वर्ग के देवदूतों से पूछा, ये किसका महल है? तो देवदूतों ने कहा कि ये लकड़हारे का महल है। वहाँ पर भोजन व तरह तरह की वस्तुएँ रखी हुई थी। उसके बारे में जब सेठ ने पूछा तो देवदूत ने वही जवाब दिया कि ये सारी चीज़ें लकड़हारे के लिए हैं। तो सेठ ने पूछा कि मेरे लिए क्या है? तो देवदूत ने कहा कि तुम्हारे के तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि तुमने आज तक एक पैसे का भी दान नहीं दिया, न तो कुछ विसर्जन ही किया, इसलिए तुम्हारे लिए क्या हो सकता है।
सेठ ने देवदूत से पूछा, मेरे लिए तो कुछ नहीं, पर राजा के लिए कुछ तो होगा। इतने में खून व मवाद से भरी नदी की ओर संकेत करते हुए देवदूत ने कहा कि ये राजा के लिए है। राजा बड़ा अन्यायी है, इसलिए ये नदी तैयार है, बस उसके मरने की देरी है। सेठ ने देवदूत से पूछा, राजा के पापों का प्रायश्चित कैसे हो सकता है? तो देवदूत ने कहा कि यदि राजा नंगे पैर बारह वर्षों तक गायों की सेवा करे तो उसके सारे पाप धुल सकते हैं। राजा नरक जाने से बच सकता है। पूरा स्वर्ग देखने व घूम लेने के बाद सेठ व लकड़हारा दोनों पुनः विमान में जेल के अंदर आ गए। सूर्योदय होने के बाद सेठ ने राजा से मिलने की भावना व्यक्त की। राजा ने भावना स्वीकार कर उसे बुलाया। सेठ ने रात वाली सारी घटना राजा को सुनाई तो राजा ये सब सुनकर बहुत ही प्रभावित हुआ। लकड़हारे सहित सभी कैदियों को मुक्त करके राजा नंगे पांव गायों की सेवा करने के लिए चला गया। राजा को नदी किनारे गायें चराते बारह साल बीत गए। एक दिन तत्काल प्रसूति गाय का बछड़ा नदी में बह गया। राजा को बहुत दुख हुआ कि बछड़े बछड़े की हत्या का पाप उसके सिर पर लग जाएगा। एक घंटे बाद बछड़ा नदी से निकलकर स्वयं ही अपने आप गाय के पास आ गया। गाय ने बछड़े से पूछा, बेटा, जन्म लेते ही मुझे छोड़कर तुम कहाँ चले गए? तो बछड़े ने कहा कि माँ, इस अन्यायी राजा को तेरी सेवा करते करते बारह वर्ष हो गए हैं। इसके पाप धोने के लिए मैं चला गया था नदी के अंदर। इसके लिए जो खून व मवाद की नदी थी वो दूध व दही की बन गई है। राजा ने बछड़े की बात सुनी तो उसका मन वैराग्य से ओतप्रोत हो गया। मंत्रियों को राजकाज सौंप कर वो स्वयं तपस्या करने के लिए वन में चला गया। तब जप के द्वारा अपना कल्याण कर लिया। तो इस तरह राजा नरक में जाते जाते बच गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।